नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। प्रधानमंत्री मोदी ने UP चुनाव से पहले UP की जनता को एक और इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सौगात दी है। PMModi ने Noida International Airport का शिलान्यास कर दिया है, जो बनकर 2024 में तैयार हो जाएगा। Jewar Airport एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट होगा। खास बात यह है कि ये प्रदूषण से मुक्त होगा और UP का पांचवा इंटरनेशनल एयरपोर्ट होगा। शिलान्यास के बाद PMModi ने लोगों को संबोधित भी किया और संबोधित कर किसानों को लेकर बड़ी बात कही है। सुनिए PMModi ने क्या कुछ कहा। PMModi ने UP की जनता को बड़ी सौगात दी है। Noida International Airport का शिलान्यास कर विपक्षियों को करारा जवाब दिया है। इस खास मौके पर PMModi ने जनता को संबोधित कर कई बड़ी-बड़ी बातें कही। PMModi ने कहा कि पहले सरकारों के दौरान जिनके लिए किसानों से जमीन तो ली गई, लेकिन उनमें या तो मुआवजे से जुड़ी समस्या रही या फिर सालों से जमीन बेकार पड़ी रही। पर बीजेपी की सरकार ने किसान हित में, देश के हित में इन अड़चनों को भी दूर किया। बीजेपी सरकार ने यह सुनिश्चित किया कि प्रशासन किसानों से समय पर भूमि खरीदे और तब जाकर तीस हजार करोड़ की इस परियोजना का Bhoomi Pujan करने के लिए आगे बढ़े हैं। इस खास मौके पर PMModi ने क्या कुछ कहा, सुनिए।
साथियों, पहले किसानों की जमीनों को लेकर जिस तरह की गड़बड़ियां होती थी, उसे वो भी प्रोजेक्ट की देरी में बहुत बड़ा रोड़ा बन जाती थी। यही आसपास पहले की सरकारों के दौरान अनेक ऐसे प्रोजेक्ट हैं जिनके लिए किसानों से जमीन तो ली गई, लेकिन उनमें या तो मुआवजे से जुड़ी समस्याएं रही या फिर सालों साल वो जमीन बेकार पड़ी है। हमने किसान हित में, प्रोजेक्ट के हित में, देश के हित में इन अड़चनों को भी दूर किया। हमने ये सुनिश्चित किया कि प्रशासन किसानों से समय पर पूरी पारदर्शिता के साथ भूमि खरीदे।
और तब जाकर तीस हजार करोड़ रुपए की इस परियोजना का आज हम Bhoomi Pujan करने के लिए आगे बढ़े हैं।
साथ ही PMModi ने कहा कि क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर की सुविधा सुनिश्चित की जा रही है। आज आम नागरिक की हवाई सफर का सपना भी पूरा किया जा रहा है। अकेले UP में बीते वर्ष में आठ एयरपोर्ट से फ्लाइट शुरू हो चुकी है, कई पर अभी भी काम चल रहा है। PMModi ने आगे कहा, देश में कुछ राजनीतिक दलों ने हमेशा अपने स्वार्थ को सर्वोपरि रखा है। इन लोगों की सोच रही है अपना स्वार्थ अपने परिवार को ही विकास मानते थे, जबकि हम राष्ट्र प्रथम पर चलते हैं। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, यही हमारा मंत्र है। PMModi ने यह भी कहा कि कुछ राजनीतिक दलों द्वारा किस तरह की राजनीति हुई सबने देखा, लेकिन भारत विकास की राजनीति से नहीं हटा। तो PMModi ने इस खास अवसर पर विपक्षियों को करारा जवाब दिया और बताया कि UP में बनने जा रहे इस एयरपोर्ट से कितना फायदा आम लोगों को होगा, आम जनता को रोजगार भी मिलेगा और UP विकास के मामले में अपना नाम पूरे दुनिया के सामने रोशन करेगा। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।